नमस्कार आदाब सच्रियकाल कैसे हैं आप दोस्तों तो मैं हूं डॉक्टर परमजीद आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन और आज हम बात करेंगे स्वय के बारे में जी हाँ एक बहुत हाई प्रोटीन वेजिटेरियन सोर्स है पर इसके साथ बहुत सारे भिन भिन प्रकार के मित्स और कई सारे गलत धारनाएं जुड़ी हुई है कई सारे डाउट्स हैं आज उसे क्लियर करेंगे तो यह बात करते हैं सौय के बारे में स्वय बेन जो है वो आप लोग यूमन पांच हजार साल से खा रहे हैं इसके अंदर बहुत ही बढ़िया मात्रा में खाय प्रोटीन होता है अच्छा मात्रा में प्रोटीन होता है जो के बार्टी बोलते कई बार वो इस एकुल तू दू दाट आट अज़ अच्छी इसे बहुत लंबे समय से cultivate किया जा रहा है पुरी दुनिया भर में produce होता है सोय बीन आपके dietary supplements में ही डाला जाता है soy supplements के अंदर soy protein, isoflavones, जो के तरीके से female estrogen के जैसे hormones होते हैं उस वो भी आप कई बात देखेंगे मगल यह बहुत mild होता है आपके वोड़ी में किसी प्रकार का change लाने के लिए insufficient होता है soy products जो है कई बार menopausal symptoms, bone health, memory, high blood pressure, high cholesterol के लिए भी promote किये जाते है कि अच्छे हैं अगर एफेक्ट देखें इन चीजों का तो बहुत minimal होता है तो एक सच कोई major effect treatment purpose से नहीं हो सकता but yes it is good to take protein sources regularly so health benefit में क्या कोई सोया आपका cholesterol कम कर पाएगा कुछ researches में देखते हैं कि हाँ सोया बीन से regular protein खाने से सोया बीन में थोड़ा fiber supplements, fiber भी है तो उससे थोड़ा cholesterol कम हो सकता है but that depends आपकी बाकी lifestyle के एक तरफ से सोया दूसरे तरफ से बाहर कर जंक food खाने तो कुछ नहीं होने वाले exercise नहीं कर रहे तो कुछ नहीं होने वाले exercise नहीं कर रहे तो कुछ नहीं कर तो healthy lifestyle plus soya might help ब्रेस्ट कैंसर को भी help करता है और एक अच्छी मातरा में अगर आप स्वाय खाते हैं तो आपके फीमेल्स में ovarian cancer, breast cancer के रिस्क भी कम होते है तो soya being खाना है healthy है फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा है और मेल्स के लिए भी है फीमेल्स में या कह लिए जिन लोगों को पोस्ट नीनो पॉजल या पीरेट्स आने बंद हो उनके बाद की उमर में अगर वो soya खाते हैं तब cancer प्रिवेंट होगा की नहीं होगा नहीं कह सकते उसका रिसार्च अभी चल रहा है और soya जो है आपको tofu में, soya milk में, endamame में इसमें भी आपको processed food में मिल जाएगा soy protein isolates भी अवेलेबल है उसके snacks भी अवेलेबल है और उसी के बने हुए imitation meat products भी market में बहुत अच्छे तरीके से अवेलेबल है तो इन सब चीजों में से आप ले सकते हैं, processed food थोड़ा कम खाने तो जाएद अच्छा होगा soy supplements के अंदर जो isoflavones होते हैं वो भी cancer को prevent या कम करने में help करते हैं उसी प्रकार के जो उने बताए female cancers, breast और cervical cancer उसी के अलावर post-menopausal symptoms या menopausal symptoms जो आते हैं hot flashes उसमें भी कई बार वो effective होते हैं लेकिन इस research में proven नहीं है तो soy जो है वो बहुत सारे अलग-अलग products में मिलता है जैसे के soya floor, whole soya bean, temp, tofu, soya milk इन सभी में अच्छी quantity में soya bean आपको soy products मिलेगा to find आप जरूर इसके जो भी आप product लेते उसके nutrition label को जरूर पढ़िएगा कि उसके अंदर soya है, soya isolate है और protein content उसका अच्छा हाई होना चाहिए अगर soya होते हुए भी protein उसका 20%, 30%, 35% तो कोई logic नहीं है उसको लेने का right उससे अच्छा simple soya bean की आप soya granules और soya chunks भी खा सकते हैं, soya isoflavonoids जादतर लोगों चीजों में आपको मिल जाएगा soya के अंदर side effects है की नहीं, सबसे पहला side effect जो बहुत ही simple है वो है allergy, अगर आपको soya से allergy है तो allergic reactions आने के रिस्क होते हैं और उसके अलावा stomach upset होने का रिस्क होता है पेट में ठोड़ा बहुत constipation, diarrhea होने का और कुछ लोग जिनके अंदर already बहुत ही कम मातरा में अगर वो iodine लिते हैं iodine की deficiency है, तो soy एक goitrogen जैसा act करता है यह goitrogen वो इस प्रकार के foods हैं कि अगर आपका thyroid होने वाला है तो इसके वज़े से हो सकता है, तो soy आड करने से हो जाए लेकिन यह goitrogenic effect जो होता है, यह कच्चे soy में होता है अगर आप उस तरीके के goitrogen, उसमें soy आता है, उसमें पतागोबी, ब्रॉकली इस प्रकार के cruciferous vegetables आते हैं इनको अगर आप बढ़िया से पका लेंगे तो goitrogenic property उसकी खतम हो जाती है तो soy लेने से, कच्चा खाने से, uncooked soy लेने से दिक्कत हो सकती है, तो वो नाख है और iodine की कमी ना हो, इसलिए iodized नमक का इस नमाल करें, चाहें वो कोई भी नमक हो, और side effects में ऐसे कोई evidence नहीं है कि इसके वज़े से cancer होता है, या इसके वज़े से कोई और बिमारी होती है, और क्या ये किसी प्रकार से, किसी भी परसन के लिए unsafe है, ऐसा नहीं है बहुत ही जादा मात्रा में, प्रोटीन का intake, प्रेगननसी या चायल्ड एज में नहीं करना चाहिए, इसलिए बच्चों के case में बहुत जादा मात्रा में सोया नहीं दिया जाता, लेकिन आप मानेंगे छोटे बच्चों के case में भी आपके जो बच्चों के foods होते हैं, जो तक बहुत अच्छा रहेगा 50 ग्राम पर डे सोया भी ले सकते हैं और मैक्सिममम 100 ग्राम तक आपको पीना जिजग के ले सकते हैं 60 ग्राम सोया पर डे का एबरेज कई सारे डेशो में एसिन डेशों में कही जगा खाया जाता है पर याद रखिए इस सेफ है 100-200 gram तक भी आप ले सकते हैं, 100 बड़ी आरांग से आपको 60-50 gram तक आपको प्रोटीन दे देदेगा 100 gram जैसे मैं ने कहा था, इंफेंट फॉर्मूला में भी अवेलेबल है जो बच्चों में यूज किया जाता है उन बच्चों में जिनमें डूद की अलरजी हो और उसमें कोई भी किसी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता लेकिन आइसोलेटेट máxim product जिस में सिरिफ उरिफ प्रोटीन होता है वह नहीं रखोमेंड किया जाता विहकाज प्रोटीन भी होगा मातरा में बच्चों के अंदर उतरना भी नहीं हो, उनके अंदर बहुत ज़ादा carb की ज़रूरूर होती है बहुत हाई एक्टिविटी वाले लोग होते हैं, अगर सिर्फ प्रोटीन खिलाएंगे तो उनके अंदर कीटोसिस होना लगेगा, काब्स नहीं होगा तो थाइड इफेट्स होगा है, इसलिए ये चीजे एक अच्छी एवरेज मातरा में इंकलूड करें, अपने डॉक्टर स अपने पीडियाटिशन से बात कर सकते हैं इन प्रकार के प्रोड़क्स लेने के लिए, अगर आप किसी प्रकार का सप्लिमेंट लेना चाहते हैं, बट रेगुलर बेसिस पे घर पे 25 से 50 ग्राम सोया बीन, बीच बीच में हफते में एक दो बार खाने में कोई दिक्कर नही and it is very safe, you can eat it no problems. I hope this video helps, please share this video, to consult me you can whatsapp on this number, thank you.